अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, हम भी ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम आपके लिए ज़बरदस्ती kofti matar pulao की रेसिपी लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
600 ग्राम के आसपास हमने कीमा लिया, इसको अच्छे से धो लिया और फिर इसका पानी निकाल के इसको एकदम ड्राई कर दिया।
अब हम इसमें एक टेबल स्पून अदरक और एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट डालेंगे और एक टीस्पून हमने भुना हुआ ज़ीरा डाला है पाउडर। एक टीस्पून हमने इसमें भुना हुआ धनिया पाउडर डाला है, एक table spoon red chilli powder डाला है और टू टेबल स्पून हमने इसमें नमक ऐड करा है। हाफ़ टी स्पून इसमें हमने जावित्री और इलायची का पाउडर डाला है। थ्री टेबल स्पून और इसमें हमने कच्ची प्याज का पेस्ट डाला है। फोर टेबल स्पून हमने इसमें भुना हुआ बेसन डाला है और थ्री टेबल स्पून ये हमने तली हुई प्याज ऐड करी है। अब सारी चीज़ें जो है हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको फिर जो है हम दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे। तो तीन मिनट जो है कंप्लीट हो गए हैं। अब हम जो है हाथों को ग्रीस करेंगे ऑयल से और फिर इसकी छोटी छोटी सी कोफ्तियाँ बनाएंगे। तो इस तरह से देखिए जो है हम कोफ्तियाँ छोटी छोटी बना रहे हैं। आप चाहें तो बड़ी भी बना सकते हैं, आपको जैसी पसंद हो आप उस तरह से बना सकते हैं। उसके बाद हम देखिए सारी कोफ्तियाँ हम बना लेंगे। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो हमने पैन जो है रख दिया है। उसके बाद हमने इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल को जो है जब तेज़ गर्म हो गया तो फिर हम इसमें कोफ्तियाँ डाल के इसको फ्राई करेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम जो है फ्लेम को मीडियम कर देंगे और फिर इस तरह से हम जो है सारी कोफ्तियाँ फ्राई कर लेंगे। ये देखिए लाइट ब्राउन कलर की फ्राई हो गई हैं। अब इसको हम निकाल देंगे सारी कोफ्तियाँ और फिर हम इसी ऑयल को जो है रीयूज़ कर लेंगे। इसको वेस्ट नहीं करेंगे। इसको कपड़े से या किसी छन्नी की मदद से छान लेंगे। पैन को जो है हम साफ़ करके वही ऑयल डालेंगे, इससे हमारा ऑयल जो है यूज़ हो जाएगा। और फिर उसी में हमने दो बे लीव्स पत डाल दी हैं और हमने तीन से चार जो है स्लाइस अनियन काट के डाली है। इसको हम जो है लाइट गोल्डन कलर का करेंगे। प्याज जो है लाइट गोल्डन कलर की हो गई। अब हम इसमें एक टेबल स्पून अदरक और एक टेबल स्पून लहसुन का जो है पेस्ट डालेंगे और हल्का सा इसको चलाएंगे। उसके बाद जो है हम इसमें जो है थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं। एक टेबल स्पून इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला और एक टेबल स्पून इसमें हमने नमक डाला। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। इसमें हमने आधा टी स्पून जो है जावित्री डाली है और तीन बड़ी इलायची डाली है और छः से सात जो है हमने इसमें जो है काली मिर्च डाली है और पाँच से छः जो है हमने जो है लौंग डाली है और पाँच से छः ही हमने इसमें हरी इलायची ऐड करी है और एक चुटकी हमने इसमें जायफल डाला है। और अब हम इसमें आधा कप दही ऐड करेंगे और फिर अच्छे से सारी चीज़ें भून लेंगे। मसाला जो है वो भुन गया है तकरीबन। तो अब हम इसमें मटर हमने ऐड कर दिए हैं जो 300 ग्राम थे हरे मटर। अब हम इसमें जो है थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक के रख देंगे ताकि मटर गल जाएं। तो जितनी देर में ये मटर गलेंगे तो इधर हमने ये चावल भिगो के रख दिए थे डेढ़ किलो बासमती राइस। तो अब मटर भी जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसी में कोफ्तियाँ ऐड कर लेंगे। उसके बाद जो है फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे और दो मिनट तक के बस हम पकाएंगे। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे।
तो जब तक ये दो मिनट तक पकेंगे तो इधर हमने ये चावल के लिए पानी चढ़ा दिया, जिसमें हमने तीन से चार तेज़ पत्ते डाले थे और पाँच छः हरी इलायची डाली थी और फिर चावल डाल दिए थे। चावलों को अगर आप एक घंटा पहले भिगोते हैं तो चावल एकदम खिले खिले से बनते हैं। फ़ौरन ही चावल बनाने पर वो बात नहीं आती चावलों में। तो चावल जो है एटी परसेंट हमें जो है गला लेना है, उसके बाद जो है चावलों का पानी निकाल देंगे। ये इस तरह से देखिए चावलों का पानी हमने सारा निकाल दिया है। अब चावल हम की एक लेयर हमने लगा दी है, उसके ऊपर अब हम जो है ये मसाले की पूरी लेयर बना देंगे। उसके बाद फिर जो है ऊपर से हम एक और चावल की लेयर लगा देंगे। ये देखें इस तरह से जो है पूरा मसाला डालने के बाद हम एक लेयर चावल के ऊपर से और हमने ये लगा दी है। अब हम इसमें जो है फ़ूड कलर डालेंगे। दो से तीन टेबल स्पून हमने दूध लिया और उसमें जो है हाफ़ टी स्पून से कम हमने ये रेड फ़ूड कलर ऐड करा है और इसमें हाफ़ टी स्पून जो है हमने ये केवड़ा ऐड करा है। सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। आप दूध चाहें तो दूध की जगह जो है पानी भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से हम जो है पूरा जो है इसमें डाल देंगे। ऊपर से हमने थोड़ी सी फ्राइड अनियन डाली है, बहुत थोड़ी सी, क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं आती है। और थोड़ा सा जो है हरा धनिया ऊपर से डालेंगे और उसके बाद फिर हम जो है फ्लेम को लो करेंगे और पाँच से छः मिनट के लिए जो है ढककर हम ये रख देंगे दम पे। तो देखिए छः मिनट कंप्लीट हो गए हैं और kofti matar pulao बन के तैयार हो गया है और ज़बरदस्त ये देखिए धुएँ उड़ रहे हैं। तो अब हम इसको सर्व करेंगे और आप भी एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। क्या ज़बरदस्त लग रही है kofti matar pulao. और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं करा है तो इसे subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दिए और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट वीडियो में फिर इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी।